एक लड़का जो लड़की को बच्पन से प्यार करता है पर उस लड़की ने हमेशा उसे मैनोपिलेटी किया इनकी लव स्टोरी का अंद क्या होगा हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको ग्रेट एक्सपेक्टेशन ही 1998 की एक रोमेंटिक हॉलिवड मुवी एक्सप्लेंट करने वालो हूँ अगर आपको अच्छे लगती है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजिए अब बिना किसी देरी के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और एक छोटे से बच्चे को हम देखते है इसका नाम में फिन फिन फिशिंग करने के लिए आया हुआ था वही बर्व ड्रॉइंग भी करता है बड़ा होने के बाद फिन ही ये सब स्टोरी हमें बता रहा है उसे पानी में कुछ दिखा और अचानक से एक आदमी उसे पकड़ लेता है उसका मूँ उसने बंद कर दिया वो कहता है मेरे बारे में किसी को भी कुछ भी मत बताना अगर तुमने बता दिया तो तुम्हें मैं मार डालूँगा फिन जब शान्त हुआ दो साथ मीनों से गा जाओ और मेरे लिए कुछ फूड वेकरा लेकर आओ वो एक क्रिमिनल है जो जेल से भाग चुका है अपने कवस खोलने के लिए उसे बोल्ड कटर की जरुवत थी फिन बहुत ही डर जाता है और वैसे ही घर आ जाता है बच्वन में उसके पैरंस गुजर गए थे अब वो अपनी सिस्टर और सिस्टर के बॉइफरेंड के साथ रहता है sister के boyfriend ने उसे पूछा कि कुछ अलग लग रहा है क्या हुआ Finn को लग रहा था कि sister के boyfriend को पता दिना चाहिए पर वो कुछ भी नहीं कहता उस आदमे ने उसे खाना और bowl cutter लाने के लिए कहा था राद में फिन सब चीजे ले कर उस क्रिमिनल के पास भोज गया उसने उसके लिए कुछ अलकोल कुछ मेडिसिन भी लाई हुई थी क्रिमिनल फीन से गयता है कि मेरे साथ चलो क्योंकि उसे फीन की बोर्ट की ज़रुवत थी ये इसी बोर्ट पर बॉर्डर क्रॉस करकर मेकसिको जाने वाले थे पर तबी अचानक से बोर्टर की पुलिस ने ने देख लिया ये क्रिमिनल जल्दी से बोर्ट से उतर जाता है और एक जगा पर जाकर रोख गया पुलिस ने फीन से बात की उससे पूछा तुम यहां कर क्या रहे हो फीन गयाता है कि मैं ऐसे हैंग आउट कर रहा हो तो पुलिस उसे ले कर जाकर उसे घर छोड़ देते हैं घर आने पर फीन अपनी सिस्टर के बॉर्टर के साथ जिसका नामे चो काम पर जाता है इनके स्टेट के सबसे अमीर लेड़ी के घर पर इने काम करने के लिए जाना था जब ये लेड़ी यंग थी तो उसके शादी में उसका ग्रूम उसे छोड़ कर चला गया था उसके बाद से वो पागल हो गई इसी वज़े से उसका घर तहसनेस पड़ा हुआ था इसी का काम फीन और जो करने वाले थे जो घर में गया और फीन बाहर ही रूख गया वही गार्डन में फीन ने एक लड़की को नोटिस किया वो अचानक से वहाँ से चली भी गई थी जो घर में गया और उसके लिए पैसे रखे हुए थे कोई भी काम उसे नहीं करना पड़ा तो उस लेडी पर बहुत असता है घर आने पर फीन की सिस्टर को उसी लेडी का कॉल आया था वो लेडी फीन को अपनी ग्रैंड डॉटर के साथ खेलने के लिए बुला रही थी जो और फीन की सिस्टर दोनों बहुत ही खुश हो जाते है क्योंकि Finn को अच्छे बैस से मिलेंगे यही TV पर Finn देता है कि वो क्रिमिनल पकड़ा जा चुका है अगली दिन Finn उस लेड़ी के पास गया इस लेड़ी का नाम था Nora वहाँ पर वो Nora की ग्रैंड डॉर्टर Estella से मिला जो बहुत ही beautiful थी Nora Finn से मिलती है पर डार के लिए उसके साथ डांस करने लगती है वो खुद बोर हो रही थी तो इसी वज़े से उसने Finn को बुलवा हुआ हुआ था Finn कहता है मैं डांस नहीं कर सकता पर मुझे ड्रॉइंग आती है Nora ने उसे इंकरेश किया वो इस्टेल का पोट्रेट बनाने के लिए उसे कहती है पोट्रेट बनाते हुए उससे पुछती है तुम्हें इस्टेल के बारे में क्या लगता है Finn कहता है कि वो बहुत ही beautiful है Nora कहती है तुम अभी इसे उसे प्यार में हो उसे प्यार करना मत वो सिर्व तुम्हारा दिल ही तोड़ेगी तुम उसके पीछे पड़े रहोगे और वो हमेशा तुम्हें हर्ट करेगी ये बात एक बच्चा समझ नहीं सकता अब वो प्यार करता है तो करता है इसके बाद Finn और इस्टेल जब नीचे आए तो घर में फाउंटन चल रहा था इसी फाउंटन से इस्टेला पानी बीती है उसने Finn को भी ट्राइ करने के लिए कहा फिन जब वे ट्राइ कर रहा था तब इस्टेला उसे किस कर लेती है उसे बहुत अच्छा लगा इस मुवमेंट को कैप्चर करने के लिए घर जाकर उसकी पेंटिंग मनाता है इसके बाद एक दिन उसकी सिस्टर उसे छोड़ कर चली गई और कभी भी वापस नहीं आई सिस्टर के बाइफ्रेंड ने हमेशा Finn का खैल रखा उन्होंने सिस्टर के बारे में बाद में कभी भी बात नहीं की Finn और Estella एक साथ घुल मिलने लग गए थे इसी तरीके से ये दोनों बड़े हो गए एक दिन Estella को पार्टी में जाना था पर नोरा उसे मना कर रही थी क्योंकि पार्टी होने की बाग उसे वापस लाने के लिए कोई भी नहीं था Finn कहता है मैं उसके साथ जा सकता हो Estella को ये सही नहीं लगता पर वहाँ जाने का उसका यही आप्शन था इस पार्टी के लिए Finn बहुत ही एक्साइटेड हो गया अच्छा सा सोट वेगरा पहन कर जब वो इस पार्टी में पहुचा तो गेसलिस में उसका नाम नहीं है Estella ने जान बुझ कर किया था पर वो पार्टी में बोर हो चुगी थी तो बाहर आकर Finn से मिलती है कहती है मुझे कही लेकर चलो Finn फिर उसे अपने घर लेकर आया Finn ने बना हुए सारे ड्राइंग्स उसने देखे जोसे बहुत या अच्छे लगे वो कहती है तुम्हें नियॉयॉक जाना चाहिए सारे आर्टीस होई जाते है अगर इस टाउन में रहे तुम्हारा कोई भी फ्यूचर नहीं रहेगा इन्हीं ड्राइंग्स में उसने अपने खुद की भी पेंटिंग नोटीस की वो इसमें बहुती ब्यूटिफुल लग रही थी उसके हैस भी अलग थे वो Finn से बुछती है क्या तुम्हें मेरे हेल्स इस तरीके से अच्छे लगते है Finn ने हाग कहा तुम्हें और क्या अच्छा लगता है वो उसके पास आगे Finn उसे टच करने लगता है एस चला ने उसे किस कर लिया तुरन बाद उससे वो दूर चली गी Finn कहता है कि हुआ क्या उसे लेट हो चुका था तो अब घर जाना था कुछ फ्रेंज में बोलकर यहां से वो चली जाती है वजबन से लेकर आज तक Finn को इसी तरह के से वो ठीट करती है कभी उसके बहुत ही करीब आगे तो बहुत दूर चली गी एक दिन जब Finn Estella से मिलने के लिए उसके घर अपर आया तो आसपास कही भी नहीं थी नोरा ने Finn से बात किये कहती है मेरी शादी में मेरा बॉइफ्रेंड मुझे छोड़कर चला गया था वो ऐसा कर कैसे सकता था आदमी बहुत ही घटेया होते है उन्हें उसके लिए भूगदना पड़ेगा मैंने जो गलती की Estella कभी भी नहीं करेगी उसने Finn को बताया कि अपनी एजुकेशन के लिए स्विजर लैंड चली जा चुकी है चलाने Finn को इसके बारे में कुछ भी बताया नहीं था Finn बहुत ही जादा heartbroken हो जाता है उसकी प्यार से faith चली गई थी अपने आपको उसने काम में डाल दिया painting करना भी छोड़ दिया था वो गहता है अब मैं खुद को खड़ा करूंगा अच्छे से उसने fishing वे गिरा सीखिय जैसे time बिता गया वैसे वो emotionally stable था एक दिन अचानक से एक lawyer उसके पास आता है उसने उसे का मैरे employer ने तुम्हारी कुछ painting देखी है वो तुम्हें New York बुलाना चाहता है तुम्हारा exhibition रखना चाहता है Finn को लगता है कि आदमी fake है इसा कुछ भी नहीं हो सकता पर उस lawyer ने उसे directly thousand dollars और flight ticket दे दिया Estella के जाने के बाद Finn ने paintings छोड़ दी थी और वो एक काम नहीं करना चाहता था पर थोड़ा सोचने के बाद इसके लिए ready हो जाता है उसे लगता है कि इस सब arrange करने वाली नोरा ही होगी तो उसे मिलने के लिए हो गया उसने उसे कहा कि मेरा New York में exhibition है Finn को पता था कि Estella भी New York में ही है तो नोरा से भुचता है क्या वहाँ मुझे जाना चाहिए मेरा art exhibition है नोरा कहती है ऐसी opportunity बहुत ही कम ही मिलती है तो मैं ले लेना चाहिए अपने exhibition के लिए मुझे भी invite करना इसके बाद फिर Finn New York में पहुच गया Finn का exhibition तो है और उसके पास कोई भी painting नहीं थी वो painting करने के लिए डर रहा था वो सोच रहा था कि लोग उसके काम को judge करेंगे art gallery की manager उसे कहती है मुझे में तुम्हें आर्टिस दिखता है तुमारे पास 8 weeks है इसमें कुछ तुम draw कर सकते हो या second option या New York में घूम लो जैसे आये थे वैसे वापस चले जाओ Finn को अपने आपको फ्रूव करना था तो चैलेंज वो accept कर लेता है जब उसने draw करने की कोशिश की तो पहले जिस तरीके से करता था वैसे फिर से करने लग गया Finn realize करता है कि उसके पास एक gift है कि उसने ignore किया था पर ये फिर से उसके पास वापस आ रहा है तो इस opportunity को जाने नहीं देगा एक जगा अपर उसने fountain का tap देखा जिस तरीके से पानी पीते हुए Estelle के साथ उसकी first case हुई थी उसी तरीके से यहाँ पानी पीने लग जाता है फिर से Estelle उसी के साथ पानी पीती है इतने सालों बाद ये फिर से मिले एक दूसरे को देखकर बहुत ही खुश थे Estelle ने Finn को कल एक जगा पर मिलने के लिए बुलाया अगली दिन excited होकर Finn वहाँ पर पोज़ गया करता था Estelle आप चाहती है कि Finn उसकी फिर से ड्राइंग बनाए बॉइफ्रेंड ये सब चीजे देखकर नर्वस हो गया था एक दिन ऐसे ही बिना वताय Estelle Finn के घर पर पोज़ गई उसे उसकी पोट्रेट बनाने के लिए गहती है बोर वो न्यूड हो गई Finn भी उसके बहुत सारी ड्राइंग्स बनाता है जितना टाइम में उसके साथ थी वो ड्राइंग ही करता रहा Estelle को कुछ और काम था तो बिना कुछ बोले ही वहाँ से जा रही थी वो उसके पीछे भीचे भागा उसने पूछा तुम हमेचा मेरे साथ ऐसा करती क्यों हो क्या तुमें कुछ भी फील नहीं होता Estelle ने कहा ये बचपन से मुझे एक ही बात पता है इस सारा वर्ल्ड मेरा एनिमी है उसे लाइफ में कुछ भी होप मिलने नहीं वाला फिन कहता है कि तुम अपने बारे में बहुत ही गलत सोचती हो तुम भी फील गरती हो, hopeful हो मैंने सारी चीज़े तुम में देखी है Estelle ने कहा कि मैं जैसी हूँ वैसे ही हूँ Estelle को इस सब चीज़े सही नहीं लगती उसे लगता है कि लोग कभी भी बदलते नहीं इसके बाद जब फिन घर पर था तो Estelle का boyfriend उसके पास आया उसने Estelle की new drawings वहाँ देखी वो गहता है Estelle मुझे जेलस कराने के लिए सब कुछ चीज़े कर रही है मैंने अब तक उसे शादी के लिए नहीं पूछा वो फिन से पूछता है तुम्हें क्या लगता है मुझे प्रपोस करना चाहिए फिन उसे हा कह देता है वो और कुछ भी बोल नहीं सकता था नेक्सिन में फिन को उसके एक्जिविशन के मैनेजर ने बुलाय हुआ था वो उसे बहुत ही बड़ा स्टूडियो देती है फिन भी एक्साइडेट था वो गयता है सारे नुई यॉक में मेरी पबलिसिटी होनी चाहिए हमेशा उसने इस वर्ल्ड से कुछ भी मांगा नहीं था और अब उसे सब कुछ चाहिए था उसे लगता है नौरा ने एक की रीजन की वज़े से उसे नुई यॉक भेजा वो होगा कि वो एस्टेल के बरावरी का बन सके सकस्सूल हो सके एक दिन फिन और एस्टेल ये दोनों पार्क में आये होए थे इन्होंने बहुत सारी बाती की इसके बाद एस्टेला फिन से कहती है मैरे बॉइफ्रेंड ने मुझे प्रोपोस किया फिन इस बात से हर्ट हो जाता है पुछता है तुम ये सब जीजे मुझे क्यों बता रही हो वो गुस्सा था क्योंकि एस्टेला इसी तरीके से हमेशा उसे प्ली करती है एस्टेला कहती है मैं तुम्हारा ओपिनियन जानना चाहती हो फिन गुस्से में उसे कॉंग्रेचुलेशन कहे देता है रात में उसने रियलाइस किया कि उसे ऐसा उसे कहना नहीं चाहिए था वो इस तरीके से उसे जाने नहीं दे सकता हर जगा पर उसने उसे ढूंडा एस्टेला अपने बॉइफरेंड के साथ एक डेट पर गई हुई थी वही पर वो पहुँच गया बॉइफरेंड के सामने उसका हाथ पकड़ कर उसके साथ डांस करने लगता है फिर डारेक्ली अपने घर लेकर आया इस दोनों इंटिमेट हो गए रात में एस्टेला उसे दूर जाकर बेटी थी फिन बुचता है कि क्या हुआ वो कहती है मुझे नोरा से मिलकर आना पड़ेगा फिन कहता है कि मेरी एक्जिबिशन तक तुम वापस आ जाओगी एस्टेला कहती है मैं तुम्हारा एक्जिबिशन मिस नहीं कर सकती है इसके बाद बहुत दिन हो गये फिन का एस्टेला से कोई भी कॉन्टैक नहीं हुआ एक्जिबिशन का डे आ जाता है यहाँ बर हर जगा वो एस्टेला कोई ढून रहा था वो बहुत ही डिस्टब हो गया तबी जो ने आकर उसे सप्राइस किया फिन सप्राइस हो था पर फिर भी एस्टेला की वज़े से वो डिस्टब था यहाँ इस पार्टी में जो सबसे मिलता है जो के कबड़े फिन को अच्छे नहीं लगे जो बहुत ही प्राउट थे वो सबसे कह रहे थे कि फिन बहुत ही छोटी से टाउन से है बर फिर भी इतने बड़े शहर में इतना बड़ा एक्जिविशन उसका है फिन नहीं चाहता था उसे कोई भी जज़ करे इसलिए उप्रस्ट हो जाता है यही बाते करते करते जो एक वेटर से टकरा गया सारी चीज़े नीचे गिर गई थी यह उठाने के लिए जो help कर रहा था फिन कहता है कि इसे रहने दो पर जो मानता नहीं तो इस बात पर फिन डारेक्ली उस पर चिला पड़ा फिन को जो लगता है यह जो ने रियलाइस किया वो वेचारे heartbroken थे फिन उनके पीछे गया पर वो कहता है जो भी तुमें success मिला है यह तुम deserve करते हो इसके बाद वो यहाँ से चले गए फिन का exhibition बहुत ही successful था उसकी सारी painting sold हो के वो millionaire बन चुका था वो हमसे कहता है कि मैंने सब कुछ तो पा लिया पर फिर भी मेरे पास कुछ भी नहीं था जिन लोगों से मैं प्यार करता था उन्हें मैंने हर्ट कर दिया राद में वो फिर एस्टेला के घर पर पहुँच गया बाहर खिड़की पर उसे उसके shadow देखी वो चिलाता है कि देखो अब मैं अमिर बन गया क्या तुम्हें यहीं नहीं चाहिए था मुझे में जो भी special है इस सब कुछ तुम्हारी वज़े से है वो फिर उपर आ जाता है खिड़के में एस्टेल नहीं तो नोरा थी फिन ने बुझा कि एस्टेल लगा है नोरा ने का कि उसके शादी होगी नोरा ने फिर उससे सब कुछ reality बताए तो कहती है कि आदमें को किस तरीकी से treat करना है किस तरीकी से manipulate हो करें यही टेनी में बज़पन से एस्टेल को दे रही थी तुम सिर्फ उसके लिए practice थै मैंने तुम्हें warn किया था कि उससे प्यार मत करना वो तुम्हारा दिल ही तोड़ेगी जब तुम नियॉक में आए तब उसका boyfriend उसे commit नहीं कर रहा था तुम्हारे साथ relationship का pretend करने के बाद उसके boyfriend को उसकी गलती realize हुए marriage करने के लिए भी उसने सिर्फ तुम्हें use किया फिन को यह सब सुनकर बहुत दर्थ हुआ वो नोरा के पास आता है उसका हाथ उसने अपने दिल पर रखने के लिए कहा वो गहता है अब मेरा दिल तूट चुका है जिस तरीके से नोरा का फियांसो से छोड़ कर गया था उस heartbreak में वो पागल हो की उसी तरीके से फिन का भी heartbreak हुआ है नोरा ने अपनी गलती realize की उसे बहुत बुरा लगा पर अब बहुत ही जादा लेट हो चुका था एस्टेल अपने husband के साथ एक अलग country में चली जाती है आज राज जब फिन अपने घर पर आया तो नीचे कुछ लोग एक आदमी का wait कर रहे थे इनकी बातों से उसे पता चला कि उस आदमी को मार डालेंगे एक आदमी building में चूप रहा था तो फिन ने उसे अपने घर में आने के लिए कहा हम देखते हैं कि आदमी वही criminal है जिसे बच्पन में फिन ने help की थी फिन उसे firstly पहचान नहीं पाता फिन से बात करने के बाद सकसे जानने के बाद एक क्रिमिनल उस पर बहुत ही जादा प्राउड था फिन ने अभी भी उसे पहचान नहीं था तो एक क्रिमिनल बच्पन में उसने फिन को जिस तरीके से पकड़ा था उसी तरीके से फिर से पकड़ लेता है फिन ने उसकी आखो से उसे पहचान लिया फिन आज भी उससे बहुत डर रहा था वो उसे जाने के लिए कहता है क्रिमिनल ने का मैंने बुलिस को कॉल किया है थोड़े टाइम में यहां से मैं चला जाऊंगा क्रिमिनल ने सारी पेंटिंग्स देखी उसमें फिन ने उसकी भी एक पेंटिंग बनाए हुई थी वो गहता है तुम कितने बड़े हो चुके हो मैं तुम पर बहुत ही प्राउड हो जब वो जा रहा था तो उसने कहा कि लॉयर ने बहुत अच्छा काम किया यह उसी लॉयर के बारे में बात कर रहा था जिसकी वज़य से फिन आज यहाँ है फिन को क्लियर हो जाता है कि इसरी ग्रिमिनल ने उसे सारे बैसे दिये थे वो फुर उसके साथ क्या अब पीछे के दरवाजी से निकल जखते है ग्रिमिनल गयता है कि हम में पैरिज जाने वाला हूँ वहाँ की लटकिया, वहाँ के नजारे बहुत ही अच्छे है वो जाने के लिए एक साथ रेड़ था ये चलते जलते स्टेशन पर आये पर जो लोग क्रिमिनल को ढूंड रहे थे वो भी वहाँ पर भोच गए थे ये जल्दी से ट्रेन में चड़ जाते है क्रिमिनल कहता है तुम्हें भी मेरे साथ आना चाहिए हम दोनों बहुत एंजॉय करेंगे पर तभी हम देखते हैं जो लोग इसे ढूंड रहे थे ये ट्रेन में भी चड़ चुके थे ये आकर क्रिमिनल को मार डालते है मरते मरते क्रिमिनल सब कुछ बताता है कहता है मैंने लाइफ में बहुत सारी गलत चीज़े की पर सिव एक बहुत अच्छी चीज़ की थी तुम्हें नियॉक भीजना मेरे पास बहुत सारे पैसे थे इस सारे मैंने तुम्हें दे दिये हैं हमेशा तुम आर्टिस की लाइफ जीना इसका मतलब है Finn का सारा आर्ट एक क्रिमिनल नहीं बाय किया था एक इलीगल वेसे अपने सारे पैसे उसने Finn को दे दिया Finn की बज़पन की ड्राइंग बुक आज भी क्रिमिनल के पास थी उसे पता था कि बहुत अच्छा ड्राइंग करता है उसने Finn का ड्राइंग पच्पन में पहचान लिया था Finn को बहुत बुरा लगा उसी के बास क्रिमिनल की डेट हो गए आज फिन का सबसे बड़ा हार्ट ब्रेक हुआ था पर उसी ये भी पता चला कि लाइफ ने उसे और एक चांस दिया है पर क्रिमिनल चाहता था कि Finn हमेशा खुश रहे वो उस पर प्राउड था फिर इसके बाद Finn अपने घर पर जाता है जोग को उसने हट किया था उसके पास फिर से वापस जाकर अपनी रिलेशनशिप सुधार लेता है जो पर भी अफिन की कोई भी रिस्पॉंसिबिलीटी नहीं तो उसने भी अपनी न्यू फैमिली क्रियेट कर ली है वो भी खुश था इसके बाद Finn पैरिस चला गया था बहुत सालों बाद जब फिर से अपने टाउन में वापस आया तो फिर से नोरा का हाउस देखने के लिए जाता है उसकी अपडेट हो चुकी थी इस जगह अपर कुछ और बनने वाला था जेस गार्डन में एस्टेल उसे फर्स टाइम मिली थी उसी पर उसे याद करता है पर तभी एक छोटी से लड़की वाँ खेल रही थी उसी का पीछा उसने किया वो एक्चुल में एस्टेल की बेटी है एस्टेल भी इस घर को लास्ट टाइम देखने के लिए आई हुई थी फिन को पता चलता है कि एस्टेल का अब डिवास हो चुका है एस्टेल फिन से मिलकर खुश थी फिन अब और भी फेमस आर्टीस बन चुका है उससे कहती है आज कल में तुम्हारे बारे में बहुत सोच रही थी उसने उसके साथ जो भी किया इस सारी चीज़े उसे रिग्रेट कर दिया वो बुशती है क्या तुम मुझे कभी माफ कर सकते हो फिन कहता है क्या तुम मुझे जानती नहीं वो हमेशा उससे प्यार करता रहा है वो कभी भी उस पर गुसा नहीं हो सकता इन दोनों ने एक दूसरी का हाथ थाम लिया अब ये फर्स टाइम रियालिटी में एक साथ थे इसके पीछे और कोई प्लान नहीं था यही बड़े मुवी एंड हो जाती है एस्टेल एक फॉल्टी गैरेक्टर थी वर फिन ने उससे हमेशा बहुत प्यार किया धोका होने के बाद भी फिन फाइनली उसे माफ कर ही देता है एस्टेल जैसी भी हो ये फिन के लिए कम्प्लीट है ये स्टोरी जब वो बता रहा था तो उसे लगता है कि उसका एस्टेल के लिए प्यार यही इनफ है उसे प्यार करे या नहीं फाइनली अपने प्यार की चर्णी में उसे एक राहत मिली इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुविस लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेए और बिल नोटिवेशन आइकोन दमने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूग के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया